हेलो स्टूडेंट्स, आपके अपने यूट्यूब चैनल TOTALES Accountancy पर एक बार फिर स्वागत है। और आज हम लोग इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं Auditing का पेपर। जी हाँ, आप लोगों के सामने Auditing का पेपर है जो कि बीकॉम थर्ड ईयर एग्जामिनेशन 2021 का पेपर है। जी हाँ, ये आपके सामने जो पेपर है ये 2021 का जो पेपर हुआ था बीकॉम में सीसीएस यूनिवर्सिटी में, तो ये उसका पेपर है और इस पेपर को हम लोग पूरा डिस्कस करेंगे विद सॉल्यूशन। तो आप लोग हमारे साथ लास्ट तक बने रहिएगा। तो देखिए, सबसे पहला जो क्वेश्चन है इसके अंदर क्या दिया हुआ है, तो आप लोग देख सकते हैं कि सबसे पहला क्वेश्चन है, विश्व में सबसे पहला चार्टर्ड अकाउंटेंट जो अधिनियम है कब पास किया गया। तो देखिए, सबसे पहला यही क्वेश्चन बनाया गया है कि जो चार्टर्ड अकाउंटेंट है, ठीक है, जो हमारा चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट है वर्ल्ड के अंदर, वो कब पास हुआ। तो इसका जो सही आंसर है वो क्या होगा, ए, 1880। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पर और देखते हैं क्या दिया हुआ है कि भारत में कंपनी खातों का जो अंकेक्षण है कब से अनिवार्य किया गया। When the audit of company accounts was made compulsory in India, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा 1914, यानी कि बी। और उसके बाद चलेंगे क्वेश्चन नंबर 3, अंकेक्षण लाभदायक है। जी हाँ, Auditing is useful. इसमें पूछा गया कि हम जो Auditing कराते हैं उसका आखिरकार पर्पस क्या है, कहाँ पे वो यूजफुल है। तो इसका जो सही आंसर है वो क्या होगा, देखिए, detect the fraud and error to increase the good will of concern, और third to increase the efficiency of workers, and four D all of this. तो इसका सही आंसर है डी। जो हमारा Auditing है या फिर अंकेक्षण है यही लाभदायक है इन सभी कामों के लिए। और उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4। देखिए क्वेश्चन नंबर 4 में क्या दिया हुआ है कि institute of chartered accountant of India is a, यानी कि इसका नेचर पूछा गया है कि जो अपना आईसीएआई है इसका आखिरकार क्या नेचर है। तो ये एक ऐसी संस्था है जो ऑटोनोमस बॉडी है, यानी कि स्वायत्त संस्था है, ये कहीं से जो है इसे सपोर्ट नहीं मिलता है, अपने फाइनेंस से चलती है, अपने पैसे से चलती है। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन नंबर 5 में क्या पूछा हुआ है, फेलो मेंबर, जो फेलो मेंबर होंगे of ICAI can return, मतलब वो क्या करेंगे कि अपने नाम के सामने कौन सा अल्फ़ाबेट यूज़ करेंगे, क्या यूज़ करेंगे, वही इसके अंदर पूछा गया है। तो उसका सही जो आंसर है वो है एफ ए सी, ठीक है, एफ सी ए, सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक दिया हुआ है, F C A, fellow chartered accountant इसकी जो है फुल फॉर्म होगी और इसका राइट आंसर होगा सी, एफ सी ए। और उसके बाद चलते हैं हम लोग question number 6, under which act audit is compulsory. यहाँ बिल्कुल, अ, जो है अपना जो हम लोग Auditing कराते हैं आखिरकार वो कौन सा एक्ट है जिसके अकॉर्डिंग ये बिल्कुल कंपलसरी है। तो इसका जो सही आंसर है तो वो क्या होगा, इंडियन कंपनीज एक्ट 2013, यानी कि बी इसका सही आंसर है। और जो हमारा कंपनी अधिनियम है वो कौन सा है, 2013।
उसके बाद चलेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन पर, और क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या है कि अचिर का खाता पाँच हज़ार रुपये से अधिक नाम किया गया, जबकि अथर्व का खाता पाँच हज़ार रुपये से कम किया गया। जी हाँ, एक के अकाउंट में ज़्यादा लिख दिए तो दूसरे के अकाउंट में कम लिख दिए, तो ये बताना है कि किस टाइप की एरर है। तो आप लोग सभी बता सकते हैं कि ये कौन सी एरर है, कंपनसेटिंग। कंपनसेटिंग एरर उस एरर को कहा जाएगा जहां पर एक गलती दूसरी गलती को पूरा करती हो। उसके बाद चलेंगे क्वेश्चन नंबर एट पर। चार्टर्ड जो accountant act of India was made, कि जो भारत में चार्टर्ड अकाउंटेंट अधिनियम जो है कब है जो है पारित किया गया, तो इसका सही आंसर होगा बी 1949। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन वन। नाइन में देखिए ऑडिटिंग बीइंग वेयर, यानी कि अंकेक्षण प्रारंभ होता है। जी हाँ, अगर आप लोगों ने 2000 का 2022 वाला पेपर देखा होगा तो उसमें भी ये वाले क्वेश्चन थे। आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर के 2022 और उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स वगैरह वहाँ पे पड़े हुए हैं, तो आप लोग प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं, सभी पेपर आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। ऑडिटिंग के नाम से आपको प्लेलिस्ट मिलेगी, तो वहाँ पे आपको सभी पेपर मिलेंगे। चलिए उसके बाद हम लोग कंटिन्यू करते हैं और देखते हैं। देखिए ऑडिटिंग अंकेक्षण कहाँ से प्रारंभ होगा, जो ऑडिटिंग है वो कहाँ से स्टार्ट होगी, तो जहाँ पे अपनी बुक कीपिंग एंड होगी। ठीक है, क्या एंड होगी, Accountancy. सबसे पहले क्या आता है, नंबर एक पे बुक कीपिंग, नंबर दो Accountancy, नंबर थर्ड ऑडिट, और ऑडिट के बाद आता है अपना इन्वेस्टिगेशन। ठीक है, इस तरह से आप लोग इस सीरीज़ को ध्यान रखिएगा तो आप लोगों को काफ़ी हेल्प मिलेगी। उसके बाद पूछा है कि जो हेड ऑफिस है आईसीआई का, यानी institute of chartered accountant of India का जो हेड ऑफिस है वो आखिरकार कहाँ है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो आप लोग बता सकते हैं दिल्ली। ठीक है, मुंबई मत कर देना। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर। देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन में क्या किया गया कि ऑडिट इज मैंडेटरी और कंपलसरी फॉर, यानी कि वो कौन सी संस्थाएं हैं, कौन से ऐसे इंस्टीट्यूट हैं या कौन सी ऐसी कंपनियां हैं जिनके लिए ऑडिटिंग कंपलसरी है, अनिवार्य है अंकेक्षण। तो चाहे धर्मार्थ ट्रस्ट हो या संयुक्त जॉइंट कंपनीज हों या फिर कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ हों, सभी के लिए ऑल ऑफ दिस इसका सही आंसर होगा। और उसके बाद हम लोग चलेंगे क्वेश्चन नंबर बारह पर। तो यह है आप लोगों के सामने क्वेश्चन नंबर बारह। क्या दिया हुआ है कि परचेज, हमने परचेज किया है इक्यावन सौ रुपये का और एंटर कर दिया पंद्रह सौ रुपये in the books of account. तो ये किस तरह की एरर है, तो ये जो अपनी एरर है इसका सही आंसर होगा एरर ऑफ कमीशन, यानी कि लिखने में अशुद्धि। उसके बाद error which are affect both sides of trial balance equally term, यानी कि तलपट की दोनों पक्षों को प्रभावित करेंगे लेकिन समान से, यानी इक्वल अमाउंट से। तो इसका सही आंसर क्या होगा, एरर ऑफ ओमिशन, यानी कि भूल जाना। अगर मैं कोई चीज़ भूल जाऊं लिखने से तो ना तो डेबिट पे इफेक्ट पड़ेगा और ना क्रेडिट पे।
और इफेक्ट पड़ेगा तो इक्वल पड़ेगा। उसके बाद question number fourteen, allocation of labour in the construction of personal building engage in the construction of official building. यानी कि देखिए कार्य के, कार्यालय के भवन के लिए मजदूरों को लाया गया था, लेकिन निजी भवन के निर्माण में लगा दिया, और तो ये किस तरह का गबन है? तो यहाँ पे लेबर काम कर रही है, तो इसका जो सही आंसर है वो क्या होना चाहिए? एम्बेजलमेंट ऑफ लेबर, यानी कि कंपनी की लेबर अपने घर लगा दी है। और उसके बाद चलेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर, और आप लोग देख सकते हैं कि फिफ्टीन का जो क्वेश्चन है वो क्या है, ऑडिट प्रोग्राम should be, जो ऑडिट प्रोग्राम है आखिरकार किस तरह का होना चाहिए? तो इसका सही आंसर है डी, फ्लेक्सिबल होना चाहिए, क्लियर कट होना चाहिए, वाइडर होना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद चलें क्वेश्चन नंबर सोलह, audit programme implies planning of audit work by, जो अंकेक्षण कार्यक्रम है वो कौन तैयार करेगा? तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा? ऑडिट स्टाफ, ठीक है। जैसे ऑडिटर है, ऑडिटर क्या करता है कि ऑडिट का जो प्रोग्राम काम करने से पहले उसकी प्लानिंग बनाएगा और जो ऑडिट की हमारी टीम होगी वो उसे पूरा करेगी। Question number seventeen, audit notebook, जो ऑडिट नोटबुक है आखिरकार उसमें क्या लिखा रहता है? तो जो ऑडिट नोटबुक है, जब हम लोग कोई ऑडिट करने जाएंगे तो अपने साथ एक नोटबुक रखेंगे और उसमें सभी बातों को नोट करेंगे कि भाई ये जो इसमें कौन-कौन सी किस तरह के पहले काम हुए हैं, ठीक है, और जो हम लोग देख रहे हैं वो सब बातें जो भी इसमें इंपॉर्टेंट है वो नोट करते रहते हैं। इसमें लिखा हुआ है various date, detail of work done, और उसके बाद जो भी क्लासिफिकेशन, एक्सप्लेनेशन वगैरह हुए हैं, तो इसका सही आंसर होगा डी। उसके बाद है question number eighteen, audit programme is flexible plan procedure of examination, this definition given by. एक लोचदार योजनाबद्ध जांच की प्रक्रिया को अंकेक्षण कार्यक्रम कहते हैं। जो परिभाषा है ये किसने दी है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा बी, ऑर्थर। और उसके बाद चलेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर, देखिए उसके बाद क्वेश्चन नंबर उन्नीस, which of the following is the merit of audit programme. तो जो इसका सही आंसर है वो क्या है? All of the, all of this या फिर उपरोक्त सभी। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी ट्वेंटी में पूछा गया कि रिटर्न प्लान, जो हम लोग रिटर्न प्लान है containing exact detail regarding conduct of particular audit is called, यानी कि एक लिखित योजना जिसमें किसी अंकेक्षक विशेष से संबंधित विस्तृत विवरण रहता है उसे क्या कहेंगे? तो इसका जो सही आंसर है वो क्या होगा? Audit programme. और question number twenty one, twenty one में क्या है कि routine checking is done by, जो रूटीन चेकिंग है यानी नैतिक जांच वो किसके द्वारा की जाएगी या फिर उसे कौन करेगा? तो इसका सही आंसर है एम्प्लॉइज ऑफ कंसर्न।
उसके बाद चलते हैं देखिए क्वेश्चन नंबर 22, इसमें पूछा गया कि टेस्ट चेकिंग मीन्स, यानी कि परीक्षण जांच। परीक्षण का मतलब होता है किसी चीज़, पर्टिकुलर चीज़ों को जांच करना, ठीक है। सभी की चेकिंग नहीं करेंगे बल्कि हम लोग कुछ सैंपल निकाल लेंगे और उसकी चेकिंग करेंगे। तो इसका सही आंसर है सी। और उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 23 पर। क्वेश्चन नंबर 23 में ऑडिट नोटबुक, जो ऑडिट नोटबुक है आखिरकार उसमें क्या रहता है, तो इसका सही आंसर है डी। और उसके बाद है question number 24, the scope of work of internal audit is decided by, यानी कि जो हमारा इंटरनल ऑडिट है उसका काम कौन डिसाइड करेगा कि भाई कितना काम होगा, कितना नहीं होगा, किस तरह से होगा, कौन करेगा। तो इसका जो सही आंसर है वह है मैनेजमेंट, ठीक है। इंटरनल ऑडिट में वही डिसाइड करते हैं। और उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 25, 25 में क्या दिया हुआ है कि internal audit of a business concern is done by, यानी कि जो इंटरनल ऑडिट है जिसकी हम लोग अभी बात कर रहे थे, जो डिसाइड करता है मैनेजमेंट, उसके लिए उसे करता कौन है, ठीक है। इंटरनल ऑडिट हम किससे कराएंगे, तो जो इसका सही आंसर है एम्प्लॉय से, यानी कि जो संस्था है वो अपने ही कर्मचारियों से अपनी इंटरनल ऑडिट करा सकती है, इसमें किसी सीए की जरूरत नहीं है, जो भी अपना स्टाफ है उससे ऑडिट हो जाएगी। तो इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो में हमने डिस्कस किए हैं 25 क्वेश्चन और उसके बाद के जो 25 हैं, और फिर हम लोग पूरे 100 कंप्लीट करेंगे, लेकिन 4 पार्ट में आप लोगों को मिलेंगे। हमने ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं बनाई है, छोटे-छोटे पार्ट्स में आप लोगों को मिल जाएंगे। तो इस वीडियो में इतना ही, और 25 के बाद जो भी आगे क्वेश्चन होंगे वो आपको नेक्स्ट पार्ट में मिल जाएंगे। आप लोग वीडियो को कंटिन्यू देखिएगा, ठीक है। Thanks for watching.